Good afternoon everyone, hi, I am Nitin Singh. कैसे हो आप सब लोग? I hope काफ़ी बढ़िया होगी और आप लोगों की प्रिपरेशन काफ़ी सही चल रही होगी एसबीआई को और IBPS RRB PO को लेके। कहीं ना कहीं सबसे पहले हैप्पी गणेश चतुर्थी, गणपति बप्पा मोरया, मंगल मूर्ति मोरया, आपको और आपकी फैमिली को मेरी फैमिली की तरफ से और मेरी तरफ से। सेकेंड चीज़ ये कि अब कहीं ना कहीं हमें SBI clerk pre की, मैं बोलूँ प्री की डेट या मेंस की डेट, कुछ भी आइडिया नहीं है। रिजल्ट आउट हो भी सकता है, नहीं भी आउट हो सकता। काफ़ी मतलब एक ऐसा है कि भाई कब होगा क्या होगा, इससे बेटर हमें जो चीज़ें पता है वो है 25 तारीख को RRB PO का मेंस है 8 बजे रिपोर्टिंग टाइम, मेरा भी है। उसके अलावा आरआरबी क्लर्क में 17 अक्टूबर को है। तो जो चीज़ें पता है, जो चीज़ सामने दिख रही है, हमें उस पर फोकस करना चाहिए। और एसबीआई की बात रही तो जब दो मेंस पढ़ रहे हो तो तीसरा मेंस की पढ़ाई ऑटोमेटिकली आपकी होती जाएगी। सबसे पहली चीज़ तो ये है Current Affairs. Current Affairs आपकी हर एग्जाम में आएगी, चाहे वो एसबीआई हो, IBPS RRB हो, IBPS PO clerk हो, या NICL हो, या RBI assistant हो। तो जिसका Current Affairs का सेक्शन स्ट्रांग है वो एनी टाइम कोई भी पेपर को एक्सेल कर सकता है। आप बहुत लोग मुझसे पूछते हैं भाई हम AffairsCloud नहीं पढ़ सकते तो हम किस सोर्स को पढ़ना चाहिए। देखो यार, आपके ऊपर डिपेंड है, चाहे आप आशीष गौतम सर अड्डा के जो है उनको पढ़ सकते हो, स्टडी आईक्यू के सर है, ग्रेड अप के है, लाइक बहुत सारे सोर्सेस है पढ़ने को। मेन चीज़ ये होती है कि आप कितने तरीके से पढ़ रहे हो, क्योंकि यदि आप सोचो कि मैं ग्रेड अप भी पढ़ लूँ, मैं आशीष सर भी पढ़ लूँ, मैं उसके बाद टेक्स्ट बुक से भी पढ़ लूँ और मैं फिर AffairsCloud भी कर लूँ, आप चारों चीज़ पढ़ तो लोगे, बट जो कचरा बनेगा दिमाग के अंदर उसका क्या होगा। उससे अच्छा तो ये है ना कि आप एक सोर्स करो। अब मैं कैसा है, मैं AffairsCloud करता हूँ तो मैं AffairsCloud को ही बोलूँगा, क्योंकि मैं AffairsCloud से पिछले एक साल से ऊपर हो चुका पढ़ रहा हूँ। मुझे उसका रिजल्ट भी काफ़ी अच्छा देखने को मिला, जिसके कारण मेरा ऑलरेडी क्लर्क मेंस क्वालिफाई हो चुका हूँ, मैं बैंक ऑफ इंडिया में हूँ। तो मैं आपको सजेस्ट यही करूँगा, मैंने मल्टीपल सोर्स पे नहीं गया, मैं मल्टीपल टाइम रिविजन पे गया, क्योंकि Current Affairs is all about multiple revision rather than multiple source. तो मेरे हिसाब से AffairsCloud मुझे बेस्ट लगता है और बहुत लोग उसको पढ़ते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं 90% पेपर उसी से बनता है, क्योंकि वो इतना कंटेंट देता है ना कि जो कि और कोई नहीं दे पाता है। तो बाकी उसकी जो एनुअल प्लान की लिंक है वो मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन कॉलम में, वहाँ से जाके आपको ज़रूर पढ़ना है, ज़रूर उसको सब्सक्राइब करना। बाकी अब बात करूँ मैं कहीं ना कहीं मैथ्स, रीजनिंग, इंग्लिश की या हिंदी लैंग्वेज की या मैं कंप्यूटर की, तो कहीं ना कहीं कैसा होता है यार, हम लोग बैंक वाले तो हम लोग को इतना टाइम नहीं मिलता है। और सेकेंड चीज़ ये है कि इतना कम टाइम में पढ़ पाना इफेक्टिवली वो भी बहुत मुश्किल होता है। तो मैं क्या करता हूँ, मैं दो तीन चीज़ें करता हूँ। सबसे पहले मुझे पता है पजल बननी बननी है, डीआई आने ही आने है और आरसी बनना ही बनना है। तो मैं ये तीन चीज़ें ही कर रहा हूँ यार, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं सब कुछ करूँ। तो मैं क्या करता हूँ, मैं रोज की दो पजल guidely से सॉल्व करता हूँ, दो डीआई के सेट लगाता हूँ और दो आरसी, मेरे पास बुक है इंग्लिश की ऑलिव बोर्ड वाली, तो मैं उससे पढ़ लेता हूँ, नहीं तो मैं guidely का जो बंडल पीडीएफ मेरे पास ऑलरेडी है मैं उससे पढ़ता हूँ। अब मुझे एक उसमें जो क्वेश्चन का लेवल होता है guidely के, वो इतना हाई होता है कि दिमाग एक टाइम के बाद सन्ना हो जाता है। मतलब क्योंकि कैसा है ना, एक घंटे आप अच्छे से कर सकते हो, बट एक टाइम के बाद आप पैनिकनेस karoge, तो तब यदि आप शांति से उनका जो सोल्यूशन होता है, वीडियो सोल्यूशन, उसको देखोगे ना, तब जहाँ पे आप अटक रहे होते हो तब आपको क्लियर होता है भाई मैं क्यों अटक रहा हूँ। तो मेरे को सबसे guidely का जो बंडल पीडीएफ कोर्स है वो काफ़ी बढ़िया है, specially for the mains exam like RRB PO, SBI, RRB clerk, सारी मेंस एग्जाम के लिए काफ़ी बढ़िया है। प्लस उसमें एक पार्ट बेस्ट है, उसमें आपको क्वेश्चन जो है वो इंग्लिश में भी मिलेगी और हिंदी में भी मिलेगी। उसके अलावा वीडियो सोल्यूशन, वीडियो सोल्यूशन मिलेगा। उसमें क्या होगा कि कहीं आप अटक रहे हो, जैसे मैं अटकता हूँ कोई भी पजल में या डीआई के सेक्शन में, तो मुझे उससे काफ़ी हेल्प हो जाती है कि भाई यहाँ पे अटक रहा हूँ तो इसको ऐसे भी सॉल्व किया जा सकता है। तो काफ़ी बढ़िया है, आप लोग जाके इसको परचेस कर सकते हो। वैसे भी गणेश चतुर्थी का ऑफर चल रहा है 50% ऑफ का। यदि मेरा कूपन कोड ऐड karoge NITIN तो आपको एडिशनल 12% डिस्काउंट मिल जाएगा। उसके अलावा बात आती है कंप्यूटर सेक्शन की, तो कंप्यूटर के सेक्शन के लिए आप क्या karoge, आप ग्रेडअप, ऑलिव बोर्ड या अड्डा, इनकी जो ई बुक्स होती है ना, इसको डाउनलोड कर लो, फ्री पीडीएफ मिल जाएगी गूगल पे। उसके बाद आप कंप्यूटर की जो अरिहंत की बुक होती है ना, उसको पढ़ सकते हो, और उसके बाद लूसेंट की बुक होती है उससे पढ़ सकते हो। उससे कैसा होगा कि आपने ई बुक से आपने पूरी थ्योरी कंप्लीट कर ली और जो एमसीक्यूज क्वेश्चन होते हैं उससे आपने बुक के एमसीक्यूज लगा के बेसिकली आपने थ्योरी प्लस एमसीक्यू क्वेश्चंस कर लिए। इससे आपका कंप्यूटर पूरा एक बढ़िया तरीके से बन जाएगा। मैं ये उनको बोल रहा हूँ जिन लोगों का कंप्यूटर वीक है और जिन लोगों का कंप्यूटर स्ट्रांग है, आप लोग तो सिर्फ एमसीक्यूज लगाओ, आपको और कुछ नहीं चाहिए, और मॉक टेस्ट लगाओ। बाकी मॉक टेस्ट आपको जिस भी प्लेटफॉर्म की देनी है आप दे सकते हो। हाई लेवल की देनी है तो मैं आपको guidely रेफर करूंगा क्योंकि बढ़िया है। बहुत लोग सोचते हैं ऑलिव बोर्ड प्रैक्टिस मॉक, मैं ये नहीं बोलूँगा कि वो लोग की मॉक टेस्ट अच्छी नहीं है, बट मैं ये बोलूँगा कि आप लोग एक बार जाके guidely की जो फ्री वाली मॉक टेस्ट है काफ़ी हाई लेवल, मैंने भी दी है मॉक टेस्ट, मेरा स्कोर इतना अच्छा नहीं है बट मैं शेयर करूंगा उसका स्कोर भी आपको। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि एक बार वो मॉक को ट्राई करके देखो कितना स्कोर बनता है, कमेंट डाउन करना। बाकी यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, शेयर करना, और यदि नए हो तो सब्सक्राइब करना। बाकी मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम, राम राम।